नमस्कार दोस्तो स्वागत आप सभी का दोस्तो HSC Group D भरती जो कि 2018 में हुई थी 18,218 पदों भे तो उसकी वेटिंग लिस्ट से समंधित एक नई खबर आई है तो यदि आपने पेपर दिया है तो आपके लिए ये most important खबर है और इसमें क्या है जिनका वेटिंग में नाम नह करेंगे तो यदि आप complete detail जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंद तक जरूर देखें दोस्तों वीडियो में आगबढ़ने हैं पहले आप सभी स्रिक्वेस्ट करूंगा इस वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों साथ ज्यादा ज्यादा सेयर करें और जो तो जो ग्रूप D खेल कोटा है उस पे काफी टाइम से विवाद चल रहा है तो उसके लिए जो रिक्त पद है वहाँ पे अभी जो क्या है नए बच्चों को न्यूकती देने का फैसला है ये बोला गया है प्रदेश सरकार ने नोडल अफसरों को किया है बैठक बुलाई है और याना में ग्रूप D के कितने पद है इसमें देख लेते हैं 9000 पदों में से खेल कोटे के रिक्त पदों पर प्रदेश सरकार ने निूकती देने का फैसला किया है और निूकती वेटिंग सूची के उमीद्वारों को मिलेगी देखो ज्यान से सुनो और जिन के पास खेल ग्रेडेशन सर्टिफिकेट होगा इसके लिए विभाग के नोडल अपसरों की बेठक मंगलवार को और याना करमचारी चायना होगी सचीव इसा कंबोज की देख्सता में होगी और मुख्या सचीव ने परसासनिक सचीव को से काए कि जिन विभागों ने रिक्त पदों का आगर है पत्तर आयोग के पास बेज़ाए उन विभागों के नोडल अपसर इस पेटक में भाग लेंगे तो इसमें जो में में चीज है मैं बता देता हूँ खेल कोटे के लगबग 400 पद है जो की रिकता है तो इसके लिए जो चीज इसमें बताई है मैं बताता हूँ आपक समबर 2020 और 25 मई 2018 को की निटी के नुसार जो सर्टिफिकेट परस्तूत किये गए हैं तो उनके नुसार जो सर्टिफिकेट है आपके पास तो उन सब को जो है नोगरी मिलेगी तो 400 गयास पास पद खाली है और इनकी जो लिष्ट है वो जल्दी ही आपको देखने को मिलेगी तो फिलाल मंगलवार को इनकी बैठा गए उसके बाद इसका पता लगेगा यानि कि आज इसकी बैठा गए उसके बाद आपको पता लगेगा कि कब तक जो है आपकी लेष्टा है वो जारी हो सकती है तो दोस्तो यही एक important information थी आपने ये वीडियो यहां तक देखिए आप का बहुत बहुत दन्यवाद